जय गुरुदेव। भक्तजनों, आत्मज्ञान क्या होता है? आत्मज्ञान यानी कि हमें ज्ञान की प्राप्ति होती है। हमें सब कुछ पता चलता है ज्ञान के बारे में, मोक्ष के बारे में, ज़िंदगी के बारे में। तो ऐसी ही एक कहानी है बाबा जी के भक्त की, जो आश्रम में बाबा जी की सेवा किया करता था। <clears throat> कमाल की बात थी, दिन रात हर भक्त के लिए इंतजाम करना, उनकी देखभाल करना, पूरे आश्रम का रख रखाव का ध्यान रखना, सब कुछ करता। किंतु एक चीज़ हमेशा रह जाती कि वो स्वयं कभी बाबा के दर्शन ठीक तरह से नहीं कर पाता। उसका पूरा ध्यान केंद्रित रहता कि जो भी बाबा के आश्रम में प्रवेश कर रहा है वो खुश होकर वापस जाए, बाबा जी का आशीर्वाद लेके वापस जाए और प्रसाद खाकर वापस जाए। कई साल बीत गए, कमाल की बात थी, लेकिन उस भक्त ने कभी इस बात की शिकायत नहीं की, क्योंकि वो जानता था कि वो तो आश्रम में ही रहता है, इससे बड़ा और पुण्य क्या हो सकता है उसकी ज़िंदगी में। खैर दोस्तों, वो दिन भी आया कि जब एक बार बाबा जी का आश्रम किसी, किसी कारणवश बंद था, भक्तों, भक्तों का आना जाना बिल्कुल उस समय निषेध था, और बाबा जी अपने तख्त पे बैठे हुए थे, शाम का समय था और अपने ध्यान में थे। तो उस दिन इस भक्त को मौका मिला और ये जाके बाबा जी के सामने बैठ गया। बैठ गया तो बाबा जी ने उसकी ओर देखा, उसे आशीर्वाद दिया और बोल, बोले कि देख, तू इतनी सेवा करता है यहाँ, बता तुझे क्या चाहिए, क्या चाहता है तू? उसने कहा, ना बाबा, मैं कुछ नहीं चाहता हूँ, बस मुझे आत्मज्ञान की प्राप्ति करवा दीजिए, यही मेरा ध्येय है और इसीलिए मैं सबकी सेवा करता हूँ। तो बाबा जी मुस्कुराने लगे, कहते हैं, जानते हो आत्मज्ञान क्या होता है? नहीं बाबा जी, नहीं जानता, आप ही बता दीजिए। बाबा जी ने कहा, भक्त, जो तू कर रहा है ना, उसी को आत्मज्ञान कहते हैं। इतनी सेवा निस्वार्थ भाव से, बिना अपने लिए कोई अपेक्षा किए हुए, तू जो लोगों को यहाँ से प्रसन्न करके भेज रहा है ना, तू जो लोगों की इच्छाएं पूरी करके भेज रहा है, ये इसी को आत्मज्ञान कहते हैं। आत्मज्ञान कोई ऐसा ज्ञान नहीं होता कि जिसको तू बैठकर पढ़े या, अ, सीखे या उसका ध्यान लगाए। आत्मज्ञान होता है कि अपने जीवन का कित-, कितनी अच्छी तरीके से हम सदुपयोग करें।
भक्त बिल्कुल भाव विभोर हो गया। भक्त की आँखों से आँसू बहने लगे और वो बाबा जी के चरणों को पकड़ के रोने लगा। बाबा जी ने हँसते हुए कहा, चल जा अब, लग जा अपने काम पे, कल सुबह भी तो भक्त आएँगे ना। तो भक्तजनों ऐसा किया करते थे बाबा जी अक्सर। बातों बातों में अपनी आ, सारी जो मैसेजेस हैं, जो बातें हैं, वो भक्तों तक पहुंचा दिया करते थे। तो ऐसी ही एक और घटना मैं आपको सुनाती हूँ जो कि बहुत खूबसूरत घटना है कि ये बात है इलाहाबाद की और बनर्जी बाबू वहाँ हुआ करते थे जो बाबा की सेवा करते थे और बाबा जी वहीं जाके रुकते थे। तो एक बार ऐसे ही बनर्जी बाबू के यहाँ बाबा रुके हुए थे तो बाबा जी जो है कमरे में ही थे, लेकिन अचानक से वो कमरे में नहीं दिखे। तो बा, बाबा जी के लिए वो भोग लेके आए थे, खीर का भोग। तो उन्होंने क्या किया कि खीर का भोग जो है बाबा जी की फ़ोटो के आगे रख दिया और उसके बाद बाबा जी को ढूँढने के लिए चले गए। दिखे नहीं बाबा जी, दिखे नहीं। तो अचानक से सारे भक्त जब उस कमरे में आके बैठे तो अवाक रह गए, क्योंकि कटोरा नीचे रखा हुआ था, चम्मच नीचे रखी हुई थी, लेकिन बाबा जी की तस्वीर से खीर टपक रही थी। अगर किसी एक ने देखा होता तो एक बार को हम अविश्वास भी कर सकते थे, लेकिन सारे भक्तों ने इस बात को देखा और हाथ जोड़कर बाबा जी के आगे बैठ गए और कहने लगे, जय गुरुदेव, जय बाबा जी। आशा करती हूँ आप लोगों को ये दोनों प्रसंग पसंद आए होंगे। फिर आपसे जल्दी मुलाकात होगी। जय गुरुदेव।